Good morning students, class two maths. Students, आज के वीडियो में हम आपका चैप्टर इलेवन मनी इसे स्टार्ट करने वाले हैं। देखो क्लास वन में भी आप मनी के बारे में पढ़ चुके हो। मनी का मतलब होता है धन। तो इस चैप्टर में देखो हम वार्म अप में आपको दिया गया है count and tick the correct and cross the wrong one. देखो नीचे आपको कुछ इंडियन करेंसी के नोट्स और कॉइन्स दिए गए हैं और साइड में उनका टोटल नंबर उन्हें काउंट करके लिखा है। क्लास वन में आपने मनी को काउंट करना सीखा था, तो आपको क्या करना है, आपको क्रॉस लगाना है अगर ये रॉन्ग है तो। ये आंसर जो है ये काउंट करके जो लिखा है अमाउंट, अगर ये रॉन्ग है, गलत है तो आप क्रॉस लगाओगे, और ये सही है, राइट है तो आप टिक लगाओगे। जैसे कि देखो फर्स्ट में आपको फाइव रुपी का, ये फाइव रुपीज़ का नोट है, again five rupees, five rupees and two rupees, तो five plus five ten rupees, ten plus five fifteen rupees, fifteen plus two seventeen rupees, तो ये हुए सेवेंटी सेवनटीन रुपीज़। और यहाँ लिखे हैं एटीन रुपीज़, तो ये गलत है, तो आप यहाँ पे क्रॉस लगाओगे। ऐसी सेकंड देखो, देखो टू टू रुपीज़ के फोर नोट्स हैं और एक टू रुपीज़ का कॉइन है, तो देखो इन्हें काउंट करते हैं, two plus two four, four plus two six, six plus two eight, eight plus two ten, तो ये हुए टेन रुपीज़। और देखो यहाँ भी टेन रुपीज़ लिखा है, इसका मतलब ये करेक्ट है, तो आप इस पर टिक लगाओगे। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो इस तरीके से ही आपको इन नोट्स और कॉइन्स को काउंट करके यहाँ पे चेक करना है। अगर आपका अमाउंट जो काउंट करने के बाद नंबर आ रहा है वो सही है, करेक्ट है, तो आप टिक लगाओगे, और गलत है तो रॉन्ग लगाओगे। नेक्स्ट देखो, which box has more money, count the money in each box. देखो यहाँ पे आपको थ्री बॉक्स दिए गए हैं, इन थ्री बॉक्सेस में कुछ देखो इंडियन नोट्स हैं और कॉइन्स हैं। आपको इन्हें काउंट करके नीचे लिखना है ये कितने हैं, और फिर ये बताना है कौन से वाले बॉक्स में ज़्यादा मनी है। देखो फर्स्ट वाले में देखो टेन रुपीज़, टेन रुपीज़, देखो ये आपका फाइव रुपी, ये फाइव रुपीज़ का नोट है, तो ten plus ten twenty, twenty plus five twenty five, twenty five plus five thirty, thirty plus two thirty two, तो ये थर्टी टू रुपीज़ हुए। अब देखो नेक्स्ट में आपके ट्वेंटी ट्वेंटी रुपीज़ के टू नोट्स हैं, और देखो फिफ्टी पैसे, फिफ्टी पैसे के टू कॉइन्स हैं, तो फिफ्टी पैसे प्लस फिफ्टी पैसे वन हंड्रेड पैसे, और वन हंड्रेड पैसे से आपका बनता है वन रुपी। तो देखो twenty plus twenty forty, forty plus one forty one. तो इस तरीके से आप इन बॉक्सेस में जो मनी है उन्हें काउंट करोगे। तो देखो यहाँ पे फर्स्ट बॉक्स में थर्टी टू रुपीज़ है, सेकंड में फोर्टी वन, थर्ड में सिक्सटी वन रुपीज़ है। तो बताओ कौन से वाले बॉक्स में सबसे ज़्यादा मनी है? बॉक्स सी में सिक्सटी वन, देखो सबसे ज़्यादा है इसमें।
अब आगे देखो, अब आपको दिया गया है राइटिंग रुपीज़ एंड पैसे। देखो जैसा कि आप जानते हो ये आपका रुपीज़ का सिंबल है, जो इंडिया की करेंसी है रुपी, उसका ये सिंबल है, इसका मतलब होता है रुपीज़। अब देखो आपको बताते हैं किस तरीके से आप रुपीज़ और पैसे को लिखते हो। The symbol for rupee and rupees and P is the short form of पैसे। देखो ये आपका रुपी या रुपीज़ का सिंबल है और शॉर्ट में आप पैसे को लिखते हो पी। अब देखो आपको यहाँ दिया गया है, जैसा कि मैंने बताया भी आपको वन रुपी का मतलब होता है वन हंड्रेड पैसे, तो ये एक ही बात है, वन हंड्रेड पैसे मतलब वन रुपी। अब देखो यहाँ पे आपको कुछ इंडियन कॉइन्स और नोट्स दिए गए हैं और यहाँ पे शॉर्ट फॉर्म में उन्हें लिखा गया है और यहाँ पे लॉन्ग फॉर्म यानी वर्ड्स में लिखा गया है। जैसे कि देखो फर्स्ट में एक वन रुपी का कॉइन है और एक फिफ्टी पैसे का कॉइन है, तो शॉर्ट में हम किस ऐसे कैसे लिखेंगे, वन रुपी पॉइंट फिफ्टी। देखो पॉइंट के बाद पैसे लिख दो आप, तो ये हमने शॉर्ट फॉर्म में लिखा और इसको लॉन्ग फॉर्म में वर्ड्स में कैसे लिखेंगे, वन रुपी एंड फिफ्टी पैसे। ऐसे ही देखो नेक्स्ट दिया है टेन ट्वेंटी रुपी का नोट, ट्वेंटी रुपीज़ का नोट है, टेन रुपीज़ का और फाइव रुपीज़ का, तो twenty plus ten thirty, thirty plus five thirty five, तो ये हुए थर्टी फाइव रुपीज़। तो इसे आप लिखोगे, रुपी का सिंबल लगाओगे thirty five point zero zero, क्योंकि देखो पैसे तो है ही नहीं, अगर पैसे होते तो आप ये ज़ीरो ज़ीरो की जगह जितने पैसे होते वो लिखते। अब इसे वर्ड्स में कैसे लिखोगे, सिंपली लिखोगे थर्टी फाइव रुपीज़। ऐसे ही देखो नेक्स्ट है फिफ्टी रुपी का नोट है, fifty rupees plus twenty rupees plus five rupees, तो fifty plus twenty seventy, seventy plus five seventy five, तो ये हुए सेवेंटी फाइव रुपीज़। इसे आप लिखोगे ऐसे, रुपीज़ का सिंबल लगाओ, सेवेंटी फाइव लिखो, पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो और वर्ड्स में लिखो इसे सेवेंटी फाइव रुपीज़। इस तरीके से आपको इसे करना है। अब आपकी शुरू होती है एक्सरसाइज -11.1। इसमें देखो A and B two parts दिए गए हैं, जैसा कि मैंने अभी आपको समझाया उस तरीके से ही होगा। देखो आपको लॉन्ग फॉर्म में वर्ड्स में कुछ मनी लिख के दी गई है, आपको उसे शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। लाइक देखो फर्स्ट आपको दिया गया है eighty rupees and thirty five पैसे, इसे शॉर्ट में लिखो। तो शॉर्ट में देखो पहले आप रुपीज़ का सिंबल बनाओ, फिर एट्टी लिखो, एट्टी रुपीज़ पॉइंट पैसे कितने हैं थर्टी फाइव, थर्टी फाइव। तो इस तरीके से आप इसे शॉर्ट में लिखोगे। नेक्स्ट है फिफ्टीन रुपीज़ एंड ट्वेंटी पैसे, तो शॉर्ट में लिखने के लिए पहले रुपीज़ का सिंबल बनाओ, फिफ्टीन रुपीज़ पॉइंट पैसे हैं ट्वेंटी, तो फिफ्टीन पॉइंट ट्वेंटी। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो इस तरीके से आपको इन्हें शॉर्ट फॉर्म में लिखना है। बी पार्ट में आपका ए पार्ट के ये अपोजिट है बिल्कुल, इसमें आपको फुल फॉर्म में लिखना है यानी वर्ड्स में लिखना है। जैसे देखो फर्स्ट दिया है Twenty five point twenty five rupees यानी twenty five rupees and twenty five पैसे। देखो पॉइंट यहाँ पे मैं दिखाती हूँ आपको, जैसे कि देखो ये लिखा है twenty five point twenty five. तो देखो पॉइंट से पहले जो अमाउंट है वो रुपीज़ है और पॉइंट के बाद जो है वो पैसे हैं। तो इसे आप कैसे लिखोगे? Twenty five rupees and twenty five पैसे। सेकेंड है आपका rupees thirty eight point forty five, इसका मतलब है thirty eight rupees and forty five पैसे। नेक्स्ट है फिफ्टी थ्री पॉइंट टेन, तो fifty three rupees and ten पैसे। तो इस तरीके से आपको इन्हें कंप्लीट करना है। अब आगे देखो, पढ़ते हैं एडिंग मनी, मनी को ऐड कैसे करते हैं, जोड़ते कैसे हैं। तो देखो यहाँ पे आपको एक्सरसाइज 11.2 में दिया गया है। Look at the price tags, write down the price and add to find the total cost. देखो नीचे कुछ चीज़ें दी गई हैं आपको। देखो इन सभी चीज़ों पे इनका प्राइस टैग लगा हुआ है, यानी जो इनकी कीमत है वो यहाँ पे इस टैग पे लिखी हुई है। जैसे कि देखो ये आइसक्रीम फाइव रुपीज़ की है, ये crayons fifteen rupees and fifty पैसे के हैं, ये pen five rupees and seventy five पैसे का है, ये toy car sixty five rupees and seventy five पैसे की है, ये bag ninety five rupees and fifty पैसे का है और ये एक्सरसाइज बुक फिफ्टी रुपीज़ की है। तो ये इनकी प्राइजेज़ हैं। अब आपको क्या करना है, नीचे देखो आपको पिक्चर्स दी गई है, आपको इन पिक्चर्स को देखना है और जो उनकी कॉस्ट है उसे उनके सामने लिखना है और फिर इन्हें ऐड करके जो टोटल कॉस्ट है, यानी इनका टोटल जो इनकी कीमत है, टोटल मूल्य है, वो बताना है। जैसे देखो फर्स्ट में आपको दिया गया है आइसक्रीम और टॉय कार। तो देखो पहले आइसक्रीम की कॉस्ट क्या है, फाइव रुपीज़, तो इसे आप यहाँ लिखो। देखो ऊपर ये रुपीज़ का सिंबल है और पी लिखा है, तो रुपीज़ जो है उसे रुपीज़ वाले कॉलम के नीचे लिखो और पैसे जो है उसे पी वाले कॉलम के नीचे लिखो, इस तरीके से। सेकंड आपका आइटम है देखो टॉय कार। टॉय कार की कॉस्ट है sixty five rupees and seventy five पैसे, तो सिक्सटी फाइव को रुपीज़ वाले कॉलम में और सेवेंटी फाइव को पैसे वाले कॉलम में। अब आप इन्हें ऐड कर दो, तो पैसे वाले कॉलम से स्टार्ट करना, zero plus five five, zero plus seven seven, और अब रुपीज़ को करो five plus five ten, zero one carry next column पे and one plus six seven. तो टोटल कॉस्ट हुई seventy rupees and seventy five पैसे। क्लियर है स्टूडेंट्स? तो इस तरीके से ही आपको इन बाकियों को करना है, तो आप इन्हें ऐसे ही करोगे। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखो। अब है आपका एक्सरसाइज 11.3। इसमें सब्ट्रैक्टिंग मनी यानी सब्ट्रैक्ट माइनस करना है। जैसे कि देखो यहाँ पे आपको दिया गया है सब्ट्रैक्ट द रुपीज़ एंड पैसे, इन रुपीज़ और पैसे को सब्ट्रैक्ट करो। फर्स्ट देखो आपको दिया गया है, देखो रुपीज़ और पैसे के कॉलम्स बने हुए हैं, five rupees and sixty five पैसे, टू रुपीज़ एंड फिफ्टी पैसे। इन्हें सब्ट्रैक्ट करो, माइनस करो। तो स्टूडेंट जैसे आप सिंपल अपना माइनस सब्ट्रैक्शन करते हो सेम वैसे ही होगा। अपने राइट वाले, अपने राइट से स्टार्ट करना, पैसे वाले कॉलम से स्टार्ट करना, five minus zero five, six minus five one and five minus two three. तो आपका आंसर हुआ थ्री रुपीज़ एंड फिफ्टीन पैसे।
तो जैसे आप सिंपली करते हो सब्ट्रैक्शन सेम वैसे ही होगा। तो आपको एक्सरसाइज 11.3 को भी ऐसे ही करना है। तो स्टूडेंट्स आज के लिए इतना ही काफ़ी है। आप एक्सरसाइज 11.1, 11.2 एंड 11.3 इन तीनों एक्सरसाइज को अपनी बुक में करोगे और इनकी अच्छे से प्रैक्टिस करोगे। Thank you.